BADSHAH AUR BIRBAL KI KAHANI, जिसका शीर्षक है मनहूस। एक बार बादशाह ने पूछा कि कोई आदमी मनहूस भी होता है। बीरबल ने कहा कि बहुत से लोग मनहूस होते हैं। एक मनहूस आदमी मेरे सामने पकड़कर लाओ, बादशाह ने आज्ञा दी। दूसरे दिन बीरबल एक आदमी को पकड़कर लाया और बादशाह से बोला, यह आदमी बहुत मनहूस है। जो सुबह ही सुबह इसकी शक्ल देख लेता है, उसका पूरा दिन खराब बीतता है। सचमुच बादशाह को उस दिन बहुत परेशानियां हो रही थीं, इसलिए बादशाह को उस मनहूस पर क्रोध आ गया। उसने दूसरे दिन उस व्यक्ति को फांसी का आदेश दिया। जब फांसी का आदेश हो गया तो बीरबल ने बादशाह से कहा, महाराज, क्यों इस बेचारे को फांसी देना चाहते हैं? यह सचमुच मनहूस है। फिर कल सुबह सुबह इसी का मुंह देखा था। इसका मुंह देखने के कारण मैं सारा दिन परेशान रहा था, तभी तो फांसी चढ़ा रहा हूं इसे। और हुजूर, इसने किसका मुंह देखा था जो यह दुनिया से जा रहा है? बादशाह चौंक पड़े, क्योंकि उस आदमी ने भी बादशाह का मुंह देखा था। बादशाह सब समझ गए, इनाम देकर उस आदमी को विदा कर दिया। इसी प्रकार की कहानियां सुनने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।